नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम MuddeKiBaat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गौरी शंकर। जी हां, उत्तर प्रदेश में चुनाव से पहले ऐसा लग रहा है कि जीत का एजेंडा जैसे लगभग तय हो। खास तौर पर बीजेपी की बात करें तो पहले अयोध्या, अयोध्या के बाद काशी, काशी के बाद मथुरा, मथुरा पर चूंकि केशव प्रसाद मौर्य की तरफ से बहुत सारे ट्वीट किए गए, इसके बाद सियासी संग्राम हुआ। तो इतना तो तय है, लोग भी समझ रहे हैं कि हिंदुत्व के एजेंडे के साथ-साथ विकास के एजेंडे पर बीजेपी पूरी तरह से फोकस्ड है। वैसे बीजेपी के प्रवक्ता, बीजेपी के तमाम नेता हिंदुत्व वाले मसले पर ये कभी नहीं कहते कि दरअसल ये चुनावी मुद्दा हमारा काशी कभी रहेगा या अयोध्या का राम मंदिर चुनावी मुद्दा रहा हो या फिर मथुरा का मुद्दा चुनावी मुद्दा होगा, लेकिन एक पर्सपेक्टिव कह सकते हैं, एक पूरे परिदृश्य में जो चीजें देखने को मिल रही हैं उसमें साफ तौर पर चीजें दिख रही हैं कि हिंदुत्व राजनीति में बदलता दिख रहा है, उसकी तस्वीर बदलती दिख रही है। पहले आप देखते होंगे गोल टोपी लगाए हुए और ईद के मौके पर, बकरीद के मौके पर अलग-अलग जगहों पर जिस तरह से इश्तिहार छपा करती थी, वो सियासी अगर परिक्षेत्र से की बात करें तो वहां से बाहर होती दिख रही है, जबकि अब चीजें अब दिख रही हैं मंदिर का परिक्रमा करते हुए और मंदिर के सामने तस्वीरें खिंचाते हुए, सारी चीजें सियासत में पूरी तरह से दिखते नजर आ रही हैं। दरअसल इसी पर हम चर्चा करेंगे कि हिंदुत्व की धार क्या सभी पार्टियां तेज कर रही हैं, किसको फायदा होगा, किसकी जीत होगी, वाकई बड़ा सवाल है। पहले एक रिपोर्ट दिखाते हैं आपको।